The name of the chapter is Chandni. इसमें हम चांदनी के बारे में पढ़ेंगे। चांदनी एक गोट है, तो उसके बारे में हम ये चैप्टर पढ़ेंगे। Let us start the chapter. Once upon a time there lived an old man in Almora. एक बार की बात है, अल्मोड़ा में एक बूढ़ा आदमी रहता था। He was popularly known as Abu Khan. लोगों में वो अबू खान के नाम से जाना जाता था। He lived all alone except for a few goats. वो बिल्कुल अकेला रहता था, आ, कुछ एक बकरियों को छोड़कर जो उसके पास थी उसको छोड़कर वो अकेला ही रहता था। Which he always kept as pets. उन बकरियों को वो हमेशा पालतू बनाकर रखता था। He gave his goats funny names. वो अपनी बकरियों को बड़े मज़ेदार नाम देता था, सच एज कलुआ, मूंगिया और गुजरी, जैसे कि कलुआ, मूंगिया और गुजरी। He would take them out for grazing during the day. वो उनको दिन के समय चराने के लिए, ग्रेजिंग मीन चराने के लिए ले जाता था। And talk to them as one talks to one's own children. और उनसे वो वैसे ही बात करता था जैसे कोई अपने बच्चों से बातें करता है। At night he would bring them back to his little hut. रात को वो अपनी छोटी सी झोंपड़ी में उनको वापस ले आता था। And put a string round the neck of each goat. और वो उनमें से हर एक बकरी के गले में एक रस्सी डाल देता था। Poor Abu Khan was a little unlucky in the matter of his goats. अपनी बकरियों के मैटर ऑफ के मामले में अबू खान, बेचारा अबू खान थोड़ा सा दुर्भाग्यशाली था, उसकी किस्मत ठीक नहीं थी बकरियों के मामले में। Very often at night one of the goats would pull and pull at the string till it broke loose. हर एक कई बार रात के समय वो बकरियाँ उस रस्सी को खींचती रहती थी जब तक कि वो ढीली, टूटकर ढीली नहीं हो जाती थी। And then would disappear in the hills beyond. और तब वो बकरियाँ वहाँ पहाड़ियों के परे गायब हो जाती थी। Goats in hilly regions hate being tied to trees और पोल्स। पहाड़ी क्षेत्रों की जो बकरियाँ होती हैं वो किसी पेड़ों से या फिर पोल से बांधे जाने को पसंद नहीं करती हैं। They love their freedom. वो अपनी स्वतंत्रता से प्रेम करती हैं। Abu Khan goats were of the best hill breed. Abu Khan की बकरियाँ सबसे अच्छी पहाड़ी नस्ल की बकरियाँ थी। They too loved their freedom. वो भी अपनी आज़ादी से प्रेम करती थी। So whenever they got the chance, इसलिए जब भी उनको, जब कभी भी उनको मौका मिलता, they would run away, वो भाग जाती थी। Only to get killed by an old wolf who lived in the hills.
और वो भागती थी और पहाड़ियों में जो भेड़िया रहता था उसके द्वारा वो मार दी जाती थी। Whenever one of his goats disappeared जब कभी भी उसकी कोई बकरी गायब हो जाती, Abu Khan was very sad तो उस समय अबू खान बहुत दुखी हो जाता। He did not understand why even the juiciest grass and greens that he gave them and all the love that he showered on them would not stop these unfortunate goats from running straight into the jaws of death. वो इस बात को समझ नहीं पाता था कि क्यों वो बकरियाँ जिनको वो सबसे ज़्यादा रस भरा और रस भरा घास और अनाज देकर भी ऑल ऑफ़ देम और वो सारा प्रेम जो उनको वो, उन पर वो बरसाता था शावर्ड ऑन देम प्रेम की जो बौछार वो उनके ऊपर करता था उसके होने के बजाय भी वो दुर्भाग्यशाली बकरियाँ, वो बदकिस्मत बकरियाँ क्यों वो सीधी मौत के मुँह में, मौत के जबड़े में सीधे चली जाती थी। Are these goats mad क्या वो बकरियाँ पागल थी? ही वंडर्ड वो हैरान हैरान होकर सोचता था। और was it their love for freedom या क्या वो उनका स्वतंत्रता के लिए प्रेम था जिसके कारण वो भाग जाती थी? But freedom meant struggle hardship even death मगर आज़ादी का मतलब होता है संघर्ष, कठिनाइयाँ और और यहाँ तक कि मृत्यु। Abu Khan could not solve the mystery Abu Khan इस रहस्य को हल नहीं कर सकता था। One day when all all his goats had left him एक दिन जब उसकी सारी बकरियाँ उसको छोड़कर चली गई, Abu Khan said to himself Abu Khan ने स्वयं से कहा no more goats in my house even ever again अब मेरे घर में दोबारा कभी कोई बकरियाँ नहीं आएँगी। I may yet live for a few more years मैं कुछ और साल जीवित रह सकता हूँ but I live without goats मगर मैं बिना बकरियों के रहूँगा, जीऊँगा। However the poor old man was terribly lonely हालाँकि वो बेचारा बूढ़ा व्यक्ति बिल्कुल अकेला था। He simply could not do without his pets वो अपने पालतू जानवरों के बिना ज़िंदा नहीं रह सकता था। Very soon he thought sorry very soon he bought a young goat जल्दी उसने एक नौजवान बकरी खरीदी। ही थॉट वो सोचता है a young goat will stay with with me much longer कोई नौजवान बकरी मेरे साथ ज़्यादा लंबे समय तक रहेगी। She will soon begin to love me as well as the food I give her every day. वो जल्दी ही मुझसे प्रेम करने लगेगी और उस भोजन से भी वो प्रेम करेगी जो हर रोज़ मैं उसको देता हूँ, दूँगा। She will never want to go to the hills. वो कभी भी पहाड़ियों पर नहीं जाना चाहेगी। And he laughed with joy. और वो खुशी से हंसने लगा। The new goat was very pretty. वो नई बकरी बहुत सुंदर थी। She was white as snow. वो बर्फ जैसी सफ़ेद थी। And had two little more little horns on her little head. और उसके छोटे से सिर पर दो छोटे छोटे सींग थे। And a pair of gleaming red eyes. और उसके सिर पर दो चमकदार लाल लाल आँखें थी। She had a friendly temperament. उसका स्वभाव दोस्ताना था। टेम्परामेंट मीन्स स्वभाव। And would listen to Abu Khan's tales with a lot of interest and affection. और वह अबू खान की टेल्स कहानियों को बहुत ज़्यादा अ लॉट ऑफ बहुत सारे इंटरेस्ट बड़ी रुचि के साथ एंड अफेक्शन और बड़े स्नेह के साथ उसकी कहानियों को सुनेगी। Abu Khan called her Chandni. Abu Khan उसको चांदनी बुलाता था which means moonlight जिसका मतलब होता है चाँद की रोशनी। He loved Chandni वो चांदनी को प्रेम करता था and would narrate to her stories of all his friends who were dead and gone. और वो उसको वो सारी कहानियाँ सुनाती थी सुनाता था अपने सारे दोस्तों के बारे में जो कि या तो मर गए थे या उसको छोड़कर चला गए थे, उनके बारे में वो कहानियाँ सुनाता था। सेवरल ईयर्स पास्ड, कई साल बीत गए। Chandni was still there, चांदनी अभी भी वहीं थी। Abu Khan believed that Chandni would never leave his compound for the free and fresh air of the hills beyond. Abu Khan ने विश्वास किया कि चांदनी कभी भी उसके कंपाउंड बाड़े को छोड़कर for the free and fresh air स्वतंत्र और ताज़ी हवा उन पहाड़ों की जो वहाँ परे थे, उन पहाड़ों की ताज़ी और उन्मुक्त हवा के लिए उसको छोड़कर वो नहीं जाएगी। अलास, बड़े दुख की बात थी। He was mistaken again, वो दोबारा गलती कर रहा था। Every morning Chandni watched the hill tops bathed in the sunlight.
हर सुबह चांदनी पहाड़ों की चोटियों को जो कि धूप से नहाई होती थी देखा करता था। How beautiful those hills are, वो पहाड़ियाँ कितनी सुंदर हैं। She thought, वो सोचती थी। How refreshing the breeze that blows through them, और कितनी तरोताज़ा करने वाली वो पवन थी जो कि उन पहाड़ियों में से बहती रहती थी। And how lonely to run across those green fields, how lovely, और कितना प्यारा होगा उन पहाड़ियों के आर पार, उन हरे भरे खेतों के पार दौड़कर जाना कितना प्यारा होगा। She ran towards the hills, वो पहाड़ियों की तरफ दौड़ती। But had to stop with a jerk, मगर उसको झटके से रुक जाना पड़ता। The rope round her neck wouldn't let her go any further, उसके गले के चारों तरफ जो रस्सी थी वो उसको और आगे जाने नहीं देती। How she hated that rope, उस रस्सी को वो कितना ज़्यादा नापसंद करती थी, नफरत करती थी उससे। She stopped eating the green grass Abu Khan brought for her, उसने उस हरे भरे घास को खाना भी छोड़ दिया जो कि अबू खान उसके लिए लाता था। Nor did she listen to to his stories with interest and affection, और ना ही वो अबू खान की उसकी कहानियों को रुचि के साथ और स्नेह के साथ अब वो नहीं सुनती थी। She lost her appetite, उसने अपनी भूख खो दी, मतलब उसकी भूख मर गई। ग्रू वेरी थिन, वो बहुत दुबली हो गई। And stared moodily at the hill tops bathed in sunlight, और वो उन पहाड़ियों को जो कि धूप से नहाई होती थी उनको बड़े चाव के साथ, बड़े मन के साथ वो उनको स्टेयर्ड घूरा करती थी। Abu Khan did not understand Chandni's anguish, Abu Khan ने चांदनी के दर्द को, उसकी पीड़ा को नहीं समझा। At last she decided to speak to him frankly, अंत में उसने, चांदनी ने अबू खान से खुल करके बात करने का फैसला किया। डियर अबू खान, प्रिय अबू खान, she said, उसने कहा, let me go to the hills please, कृपा करके मुझे उन पहाड़ियों में जाने दो। If I stay on in your compound I will die, अगर मैं आपके बाड़े में रुकी रही, वहाँ पर ठहरी रही तो मैं मर जाऊंगी। Now Abu Khan understood Chandni's problem, अब अबू खान चांदनी की समस्या को समझ गया। But it made him very unhappy, मगर इससे वो बहुत दुखी हो गया। The earthen pot which contained Chandni's breakfast fell from his hands, वो मिट्टी का जार, मिट्टी का जो बर्तन था जिसमें चांदनी का ब्रेकफास्ट था, वो नीचे गिर गया, उसके हाथ से गिर गया and broke into a thousand pieces और उसके हज़ारों टुकड़े हो गए। Why do you want to leave me Chandni? Chandni, आप मुझे छोड़कर क्यों जाना चाहती हो? अबू खान आस्क्ड। अबू खान ने पूछा। I want to go to the hills Chandni answered. Chandni ने उत्तर दिया, मैं उन पहाड़ियों में जाना चाहती हूँ। Don't you like the food here? क्या तुम यहाँ के भोजन को पसंद नहीं करती हो? I will give you tastier food and much longer rope. मैं तुम्हें ज़्यादा स्वादिष्ट भोजन दूँगा और ज़्यादा लंबी रस्सी से तुमको बांधूँगा। No thank you, let me go to the hills. नहीं, धन्यवाद, आपका धन्यवाद, मैं पहाड़ियों में जाना चाहती हूँ। Do you realise the risk you are running? क्या तुम्हें उस खतरे का एहसास है जो तुम मोल लेने जा रही हो? You obstinate creature, तुम एक जिद्दी प्राणी हो। There is a dangerous wolf in the hills. उन पहाड़ियों में एक खतरनाक भेड़िया रहता है। He will eat you up. वो तुम्हें निगल जाएगा, खा जाएगा। Abu Khan did his best to warn her. Abu Khan ने बहुत ज़्यादा कोशिश उसको वार्न हर, उसको चुनौती देने की, उसको चेतावनी देने की पूरी कोशिश की। चांदनी आंसर्ड, चांदनी ने उत्तर दिया, God has given me a pair of horns. भगवान ने मुझे एक जोड़ी सींग दिए हैं। I will fight the wolf. मैं उस भेड़िए से लड़ूँगी। फाइट the wolf Indeed, सच में, सच में तुम उस भेड़िए से लड़ोगी। Have you forgotten the story of your sister Kalua? क्या तुमने कल, कलुआ की, अपनी बहन कलुआ की कहानी को भुला दिया? Who was the size of a big deer, जो कि एक बड़े हिरन के आकार की थी। She fought the wolf through the night. वो उस भेड़िए से सारी रात लड़ती रही। But was killed in the morning, मगर वो सुबह मारी गई। Abu Khan narrated Kalua story for the fifteenth time. Abu Khan ने कलुआ की कहानी पंद्रहवीं बार बताई। To all this Chandni had only one thing to say. इन सब बातों के लिए चांदनी के पास एक ही चीज कहने के लिए थी। I want to go to the hills. मैं पहाड़ियों मैं जाना चाहती हूँ। Abu Khan got very annoyed. Abu Khan बहुत नाराज़ हो गया। ही थंडर्ड, वो गरज कर बोला, you are not going anywhere, तुम कहीं नहीं जा रही हो। From today you will live in a small hut, आज से तुम एक छोटी सी झोंपड़ी में रहोगी। And not move about freely in the compound, और तुम बाड़े में आज़ाद होकर नहीं घूमोगी। अनग्रेटफुल एज you are, तुम बड़ी एहसान फरामोश हो। You must still be saved from the wolf, फिर भी तुम्हें उस भेड़िए से बचाना पड़ेगा। He pushed her into a small hut and shut the door, उसने उसको एक छोटी सी झोंपड़ी में धकेल दिया और दरवाजे को बंद कर दिया। But he forgot to close the small window at the back, मगर उसने पिछवाड़े की एक छोटी सी खिड़की को बंद करना वो भूल गया। The same night Chandni made that window her passage to freedom. उसी रात चांदनी ने उस खिड़की को अपने आज़ादी का रास्ता बनाया, मतलब वहाँ से उस खिड़की से वो भाग गई। Chandni reached the hills, चांदनी पहाड़ियों में पहुँच गई। It seemed to her that the old hills were standing in a row to welcome her. उसको ऐसा लगा जैसे वो पुरानी पहाड़ियाँ एक पंक्ति में खड़ी होकर उसका स्वागत कर रही हों। He, uh, she felt like a child meeting her parents after years of separation. उसको ऐसा अनुभव हुआ जैसे कि, कि कोई बच्चा अपने माता पिता से आ, सालों की जुदाई के बाद मिल रहा हो। Whenever she went, wherever she went, जहाँ कहीं भी वो जाती, the tall grass rose to embrace her. लंबा घास, लंबी घास उसको गले लगाने के लिए उठ खड़ी होती। The flowers bloomed to amuse her, फूल उसका मन बहलाने के लिए खिल उठते। And the wind sang an endless song of welcome, और पवन स्वागत का अंतहीन गीत उसके लिए गाती। How different all this was from her past in the prison house of Abu Khan's compound. ये कितना अलग था, ये सारी चीज़ें उसके her was from her past, उसके भूतकाल से जो अबू खान के उस बाड़े में जो कि किसी पिंजरे जैसा था, उस बाड़े से ये सारी चीज़ें कितनी भिन्न थी। It was the happiest day in Chandni's life. ये चांदनी के जीवन का सबसे खुशियों भरा दिन था। That day she played for hours on the grassy slopes of the hills. उस दिन वो आ, उन पहाड़ियों के घास वाली ढलानों पर घंटों तक खेलती रही। She met a herd of wild goats. वो एक जंगली बकरियों के झुंड से भी मिली। Who asked her to join their group जिन्होंने उसको अपने ग्रुप में, अपनी टोली में शामिल होने के लिए कहा। बट चांदनी पोलाइटली रिफ्यूज्ड मगर चांदनी ने बड़ी विनम्रता से इनकार कर दिया। She wanted to enjoy her new freedom by all by herself वो अपनी इस नई आज़ादी को अकेले आनंद उसका मनाना चाहती थी। अपनी आज़ादी का वो अकेले ही आनंद मनाना चाहती थी। The sun disappeared behind the hills सूर्य पहाड़ियों के पीछे छिप गया, गायब हो गया। And soon darkness enveloped the grass और जल्दी ही अंधेरे ने घास को ढक दिया। The flowers and the trees फूलों को और पेड़ों को भी ढक दिया। The wind stopped blowing हवा का बहना बंद हो गया। And there was stillness all around और चारों तरफ़ चुप्पी छा गई except for for strange sound which was coming from the bushes सिर्फ़ उस आवाज़ को जो कि झाड़ियों से आ रही थी, उस आवाज़ को छोड़कर चारों तरफ़ सन्नाटा छा गया। The sound was like a grunt वो आवाज़ किसी गुराने जैसी आवाज़ थी। What was it ये क्या था? It was it wasn't Abu Khan voice calling her back to the compound ये अबू खान की उसको बाड़े में वापस बुलाने की आवाज़ नहीं थी। Nor was it the voice of another goat और ये किसी दूसरी बकरी की आवाज़ भी नहीं थी। Then Chandni thought of the dangerous wolf तब चांदनी उस खतरनाक भेड़िए के बारे में सोचने लगती है। Who lived in the hill जो कि पहाड़ियों में रहता था। She felt scared उसको डर लगने लगा। Should she go back to the safety of Abu Khan hut क्या उसको वापस अबू खान की झोंपड़ी की सुरक्षा में चले जाना चाहिए? नो no, नहीं नहीं। She said to herself उसने स्वयं से कहा death in an open field is far better than life in a small hut किसी छोटी झोंपड़ी में जीवन से ज़्यादा बेहतर किसी खुली खुले क्षेत्र में मौत ज़्यादा अच्छी होती है। The wolf had come out of the bushes वो भेड़िया झाड़ियों से बाहर निकल आया and was staring greedily at Chandni और वो चांदनी को बड़े लालच के साथ घूरने लगता है। His eyes were shining उसकी आँखें चमक रही थी like burning coals in the darkness किसी अंधेरे में किसी चमकते जलते हुए कोयले की तरह उसकी आँखें चमक रही थी। He seemed in no hurry वो किसी जल्दी में नहीं लगता था। He knew the New goat was his वो जानता था कि ये नई बकरी उसका शिकार है। The wolf and the goat sized up each other उस भेड़िए ने और उस बकरी ने एक दूसरे की था लेने की कोशिश की। The wolf was big and ferocious वो भेड़िया बड़ा था और बड़ा भयानक था। फेरोशियस मीन्स भयानक, डरावना। Whereas the goat though healthy was small हालाँकि जबकि वो बकरी, हालाँकि वो स्वस्थ थी, मगर वो छोटी थी। But small is not weak मगर छोटा कमज़ोर नहीं होता है। Chandni stood firm on her legs Chandni अपनी टांगों टांगों पर दृढ़ता से खड़ी हो गई। हेड स्लाइटली बेंट उसका सिर थोड़ा झुका हुआ था एंड हॉर्न्स जटिंग आउट और उसके सींग बाहर निकले हुए थे। She was a picture of courage वो साहस की तस्वीर थी। करेज मीन्स साहस, हिम्मत। She looked like a brave soldier ready to fight a treacherous enemy वो किसी बहादुर सिपाही की तरह लगती थी जो कि एक धोखेबाज ट्रेचरस मीन्स धोखेबाज एनिमी दुश्मन से लड़ने के लिए तैयार थी। I must put up a good fight मुझे अच्छी टक्कर देनी होगी। चांदनी थॉट चांदनी सोचने लगी। Success or failure is a matter of luck or chance सफलता या असफलता भाग्य का और मौके का खेल होता, होती है। भाग्य की बातें होती है। The fight began लड़ाई शुरू हो गई। It went on through the night लड़ाई सारी रात होती रही। The moon which had been watching the fight वो चंद्रमा जो कि लड़ाई को देख रहा था। बिगेन टू ग्रो पेल वो पीला होने लगा। And suddenly hid behind the clouds और वो अचानक बादलों के पीछे छिप गया। The stars also began to disappear one by one और तारे भी एक एक करके गायब होना शुरू हो गए। और faint faint light appeared in the east एक धुंधली सी रोशनी पूर्वी दिशा में दिखाई देने लगी। And the morning call for prayer came from a distant mosque और एक दूर की मस्जिद से प्रार्थना की आवाज़ सुबह की प्रार्थना के लिए सुबह की जो पुकार थी वो आने लगी। The first rays of the sun saw Chandni lying on the ground.
सूर्य की पहली किरणों ने चांदनी को ज़मीन पर पड़े हुए पाया। She was completely soaked in blood. वो पूरी तरह से खून से लथपथ थी। सोक्ड मीन भीगी हुई या लथपथ। The wolf tired and sleepy, वो भेड़िया हालाँकि वो थक गया था और उसको नींद आ रही थी। Was getting ready to devour her, वो भेड़िया उस बकरी को, चांदनी को खाने के लिए तैयार हो रहा था। An assembly of birds perched on top of a tree nearby was debating the result of the fight. पक्षियों का एक समूह, एक झुंड जो कि पेड़ की चोटी पर बैठा हुआ था, पर्च्ड बैठा हुआ था पास में, वो debating the result of the fight, वो पक्षी आपस में उस लड़ाई के परिणाम के बारे में बहस कर रहे थे। Who is the winner, विजेता कौन है? वन ऑफ देम आस्क्ड, उनमें से एक पक्षी ने पूछा। द वुल्फ, भेड़िया। ऑफ कोर्स, बेशक भेड़िया विजेता है। मोस्ट ऑफ देम सेड, उनमें से ज़्यादातर पक्षियों ने ये बात कही। A wise old bird declaimed with confidence, मगर एक बुद्धिमान बूढ़े पक्षी ने उनकी, उनके विश्वास को खारिज कर दिया, उनके दावे को नकार दिया। Chandni is the winner, Chandni विजेता है। This story is written by Zakir Hussain. Zakir Hussain ने इसको लिखा है। तो आपको ये, ये वीडियो कैसा लगा? इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे YouTube channel GURUGIRI ENGLISH CLASSES को सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो तक have a nice day, thank you.